सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृतकक्षायां सर्वेषां स्वागतमस्ति। प्रिय छात्राः, अद्य वयं नवमकक्षायाः संस्कृतं पठामः। अद्य वयं प्रथमः पाठः संभाषणं पठामः। संभाषण कहते हैं वार्तालाप को। जब दो या दो से अधिक लोग बात करते हैं, उसे संस्कृत में संभाषण, संभाषणम कहा जाता है। तो आज जो हम पाठ पढ़ रहे हैं, इस पाठ में शिक्षक और बच्चों के बीच संवाद हो रही है और इस संवाद में एक महापुरुष की जीवनी को हम जानेंगे। एक महापुरुष के जीवन परिचय से परिचित होंगे। तो चलते हैं पाठ की ओर। भो छात्राः, अद्य किं पठितुमिच्छा अस्ति?
श्रीमन्
अद्य वयं विवेकानन्दविषये ज्ञातुम् इच्छामः।
विवेकानन्दविषये ज्ञातुम् इच्छामः।
उत्तमं, वयं विवेकानन्दस्य बाल्यकालविषये ज्ञास्यामः।
विवेकानन्दः बाल्यकाले कीदृशः आसीत्? सः किं किं करोति स्म?
विवेकानन्दः बाल्यकाले साहसी आसीत्। तस्मै क्रीडा अतीव रोचते स्म।
सः कथं प्रसिद्धः जातः?
सः जिज्ञासु आसीत्। धर्मविषये तस्य जिज्ञासा कालक्रमेण बलवती जाता। भाषाध्ययनं तस्य ज्ञानवृद्धिम् अकरोत्। सः महान् वक्तारूपेणापि ख्यातिं प्राप्तवान्। संभाषणम। पीलारामः, पीलाराम नाम के शिक्षक हैं, वो बात कर रहे हैं। भो छात्राः, अद्य किं पठितुम् इच्छा अस्ति? भो छात्राः, हे छात्रों, अद्य आज, अद्य माने आज, किम क्या, पठितुम पढ़ने की, इच्छा इच्छा अस्ति है। इस वाक्य में एक शब्द आया, पठितुम। तो पठितुम का मतलब है पढ़ने के लिए। पठितुम इस शब्द में पठ धातु में तुमुन प्रत्यय लगा है। पठितुम पढ़ने की इच्छा अस्ति, ये अस धातु लट लकार वर्तमान काल का ये प्रथम पुरुष एक वचन का शब्द है, अस्ति माने है। तो हे छात्र, आज क्या पढ़ने की इच्छा है, ऐसा शिक्षक पीलाराम जी पूछ रहे हैं। छात्राः समवेतः, सभी छात्र समवेतः एक स्वर में कह रहे हैं। श्रीमन अद्य वयं विवेकानंद विषये ज्ञातुम इच्छामः। कि हे शिक्षक महोदय, अद्य, अद्य माने आज, वयम हम, वयम माने हम, विवेकानंद विषये, विवेकानंदस्य विषये, विवेकानंद विषये माने विवेकानंद जी के विषय में ज्ञातुम जानने की इच्छा महा इच्छा रखते हैं। इस वाक्य में एक शब्द आया अद्य, अद्य अव्यय पद है, वयम, वयम का अर्थ होता है हम, और अस्मद का प्रथमा विभक्ति बहुवचन है। ये अहम, आवाम, वयम इस प्रकार से चलता है। विवेकानंद विषये, यहां पर समास हो गया है, विवेकानंदस्य विषये, विवेकानंद विषये, अर्थात स्वामी विवेकानंद जी के विषय में ज्ञातुम, ज्ञा धातु है, तुमुन प्रत्यय है, जानने की इच्छा महा इच्छा रखते हैं। ये इच्छ धातु का लट लकार वर्तमान काल का उत्तम पुरुष बहुवचन है। इसका रूप चलता है इच्छति, इच्छतः, इच्छन्ति, इच्छसि, इच्छथः, इच्छथ, इच्छामि, इच्छावः, इच्छामः।
आगे पीला राम, पीला राम जो शिक्षक है वो कह रहे हैं उत्तमम, बहुत अच्छा। वयम विवेकानंदस्य बाल्यकाल विषये ज्ञास्यामः। वयम हम विवेकानंदस्य, विवेकानंद जी के बाल्यकाल विषये, बाल्यकाल के विषय में, बचपन के विषय में ज्ञास्यामः जानेंगे। हम विवेकानंद जी के बचपन के विषय में जानेंगे। यहाँ पर ज्ञास्यामः एक शब्द आया तो ज्या धातु का लृट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन है। गोपाल, गोपाल नाम का बच्चा कक्षा में अपनी बात रख रहा है। विवेकानंद बाल्यकाले कीदृशः आसीत्? गोपाल पूछता है कि विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी बाल्यकाले बचपन में, बाल्यकाले बचपन में कीदृशः कैसे आसीत थे, ये आसीत थे, ये अस धातु का भूतकालिक रूप है। सह किम किम करोति स्म? सह वह, वह कौन? स्वामी विवेकानंद जी। किम किम क्या क्या, करोति स्म करते थे। गोपाल, गोपाल नाम का बच्चा कक्षा में अपने शिक्षक से पूछता है, विवेकानंद बाल्यकाले कीदृशः आसीत्? कि वो पूछ रहा है कि स्वामी विवेकानंद जी बाल्यकाले बचपन में कीदृशः कैसे थे, कीदृशः कैसे, आसीत माने थे। सह किम किम करोति स्म? सह माने वह, वह कौन? यहां किसके बारे में बात हो रही है? स्वामी विवेकानंद जी के बारे में बात हो रही है। तो गोपाल पूछ रहा है कि वे स्वामी विवेकानंद जी किम किम करोति स्म, क्या क्या करते थे। यहां पे एक शब्द आया करोति स्म।
व्याकरण का एक नियम है जिसमें किसी भी लट लकार के धातु के साथ यदि स्म जुड़ जाता है तो वो भूतकालिक हो जाता है है ना। हम सब जानते हैं लट लकार वर्तमान काल का है, परंतु उसमें आचार्य पाणिनि ने एक ऐसी व्यवस्था दी है जिसमें स्म जोड़ करके हम उस लट लकार के रूप को भूतकाल के लिए प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे शब्द आया करोति स्म। पीला राम, पीलाराम जी, शिक्षक पीलाराम जी कह रहे हैं, विवेकानंद बाल्यकाले साहसी आसीत। विवेकानंद जी बाल्यकाले बचपन में, अपने बचपन में बहुत साहसी थे, साहसवान थे, उनके अंदर अदम्य साहस भरी हुई थी। तस्मै क्रीड़ा अतीव रोचते स्म। तस्मै उनको, स्वामी विवेकानंद जी को क्रीड़ा, खेल, खेलना अतीव बहुत रोचते स्म। यहां भी रुच धातु का ये आत्मनेपद का रूप है लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रोचते। अब इसमें स्म जोड़ करके इसको भूतकाल का प्रयोग किया गया है कि रोचते स्म, अच्छा लगता था। तो स्वामी विवेकानंद जी बाल्यकाल में बहुत साहसी थे और उनको खेलना बहुत पसंद था, खेल उनको अच्छा लगता था। गोपाल, गोपाल नाम का बालक फिर पूछता है, सह कथम प्रसिद्धः जातः। सह, सह माने वह, वह कौन? हाँ, वह यहाँ विवेकानंद जी के लिए प्रयोग हो रहा है कि वे विवेकानंद जी कथम कैसे, कथम कैसे प्रसिद्धः, प्रसिद्ध जातः हुए। स्वामी विवेकानंद जी कैसे प्रसिद्ध हुए, उनमें क्या ऐसी खूबियां थी, उनके अंदर कौन सी ऐसी बातें थी जिनके कारण वे प्रसिद्ध हुए? ऐसा प्रश्न गोपाल नाम का बालक अपने शिक्षक पीलाराम जी से कर रहा है। तो अब इसका उत्तर पीलाराम जी देते हैं, सह जिज्ञासु आसीत। सह, वह वह कौन? स्वामी विवेकानंद जी। जिज्ञासु जिज्ञासु अर्थात जिसके मन में जानने की बहुत सारी इच्छाएँ रहती है, उसको जिज्ञासु कहते हैं। तो उनके अंदर बहुत जानने की इच्छा थी, वो जिज्ञासु थे। धर्म विषये तस्य जिज्ञासा कालक्रमेण बलवती जाता। धर्म विषये, धर्म के विषय में, तस्य उनकी जिज्ञासा जानने की इच्छा, कालक्रमेण समय के साथ जैसे जैसे उनका उम्र बढ़ता गया, जैसे जैसे उनकी आयु बढ़ते गई, वैसे वैसे ही वे धर्म के विषय में जानने की इच्छा उनके अंदर बलवती जाता, बलवान होते गई, अर्थात बढ़ते गई। भाषा अध्ययनम तस्य ज्ञान वृद्धिम अकरोत्। भाषा अध्ययनम तस्य ज्ञान वृद्धिम अकरोत्। भाषा अध्ययनम, भाषा का अध्ययन उनके ज्ञान की वृद्धि किए, अर्थात वो देखिए, जितना आप पढ़ते जाएंगे, जितना आप पुस्तकों को पढ़ेंगे, जितना आप ग्रंथों को पढ़ेंगे, उतनी ही आपके अंदर जिज्ञासा बढ़ते जाएगी, है ना। जितना हम पढ़ेंगे उतने ही, उतनी ही हमारे अंदर और जानने की इच्छा बढ़ते जाएगी। तो स्वामी विवेकानंद जी की भी भाषा अध्ययन करने से, विभिन्न ग्रंथों को पढ़ने से उनके अंदर धर्म के विषय में जानने की जिज्ञासा और बढ़ते गई। सह महान वक्ता रूपेणापि ख्यातिम प्राप्तवान। सह वह, वे अर्थात स्वामी विवेकानंद जी, महान वक्ता रूपेणापि, महान वक्ता के रूप में भी। अब यहां ये जो शब्द है इसको अलग-अलग करेंगे तो वक्ता रूपेण अपि, ये तीन शब्द मिलकर के एक शब्द बन गया, वक्ता रूपेणापि।
वक्ता के रूप में भी ख्यातिम प्रसिद्धिम प्राप्तवान, प्राप्त किए। यहाँ पे रूपेणापि, वक्ता रूपेण, धन अपि, ये दीर्घ स्वर संधि का एक उदाहरण है। आइए देखते हैं यहाँ पे व्याकरण। प्राप्तवान, प्राप्तवान शब्द कैसे बना है? प्र उपसर्ग पूर्वक आप धातु से तवतु प्रत्यय, प्राप्तवान है ना, प्राप्त किए, इस अर्थ में है।
श्रीमन्, मम माता वदति स्म यत् बाल्यकाले विवेकानन्दस्य नाम नरेन्द्रः आसीत्। किमिदं सत्यम्?
आम सत्यम। कालांतरे सः विवेकानंद नाम्ना विश्वविख्यातः अभवत्।
तस्य विषये अन्य कोऽपि विशेषः?
तस्य विचारः उत्तमः आसीत् यत् मानवसेवा एव ईश्वर सेवा अस्ति। तस्य प्रभावेण जनाः संघटिताः भवन्ति स्म। सः देशे विदेशे च भारतीय संस्कृतिम् उपदिशति स्म।
महोदय, रायपुरनगरस्य विमानपत्तनं कथं विवेकानन्दनाम्ना प्रख्यातम्?
किशोरावस्थायां विवेकानन्दः रायपुरनगरे कालं व्यतीतवान्। श्रूयते यत् सः शकटेन नागपुरतः रायपुरम् आगच्छत्। अत्र सः सङ्गीतशिक्षाम् अगृह्णात्। तस्य स्मरणार्थमेव विमानपत्तनस्य नाम विवेकानंद इति दत्तम्।
श्रीमन्, पाककलायां च विवेकानन्दस्य रुचिः आसीत्। इदमपि तथ्यम्।
आम। तो बच्चों, अब तक हमने देखा कि शिक्षक पीलाराम और गोपाल की आपस में बातचीत हो रही थी। अब कक्षा की एक बालिका पियासी और पीलाराम जी के बीच में बातचीत हो रही है और इस बातचीत में वे विवेकानंद जी के विषय में और कुछ बातें हमें बता रहे हैं। तो पियासी कहती है, श्रीमन मम माता वदति स्म यत् बाल्यकाले विवेकानन्दस्य नाम नरेन्द्रः आसीत्, किमिदं सत्यम्?
पीलाराम जी उसका उत्तर देते हैं, आम सत्यम, कालांतरे सह विवेकानंद नामना विश्वविख्यातः अभवत। चलिए देखते हैं, इसका अर्थ आप समझते हैं। पियासी कह रही है, श्रीमन कि हे शिक्षक महोदय, मम माता वदति स्म, मेरी माता कहती थी, मेरी माता बता रही थी, यत की बाल्यकाले बचपन में विवेकानंदस्य नाम, स्वामी विवेकानंद जी का नाम नरेंद्र आसीत, नरेंद्र था। आइए देखते हैं इसमें व्याकरण। वदति स्म, वद धातु का लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। और जैसे कि मैं बताया था कि लट लकार से उसको जब भूतकाल, वर्तमान काल से जब भूतकाल में बनाया जाता है, तब उसमें उस शब्द के साथ, उस शब्द रूप के साथ, उस धातु रूप के साथ स्म शब्द जोड़ा जाता है। तो यहाँ वदति माने वर्तमान काल में है बोलना, और वदति स्म माने बताया गया था। पीला राम, पीला राम जी कहते हैं आम, हाँ पियासी, ये बात सत्य है। आम माने हाँ, सत्यम माने सत्य है कि हाँ पियासी, आपकी माता जी जो आपको बता रही थी वो सही बता रही थी। कालांतरे, कालांतर में, कालांतरे कालांतर में, सह वह, कौन? स्वामी विवेकानंद जी। विवेकानंद नामना, विवेकानंद नाम से विश्वविख्यातः, विश्वविख्यात पूरे विश्व में प्रसिद्ध हुए, अभवत माने हुए। हाँ पियासी, आपकी माताजी सत्य बता रही थी, सही बता रही थी कि उनका नाम पहले बचपन में नरेंद्र था और बाद में कालांतर में, बाद में वे स्वामी विवेकानंद नाम से विश्वविख्यात हुए। आइए देखते हैं इसमें व्याकरण के कुछ अंश।
कालांतरे, यह दो शब्द है, काल धन अंतरे। काल का मतलब समय, अंतरे मतलब अंतर में, बाद में। अब यहाँ पे काल धन अंतरे, कालांतरे, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। अभवत, भू धातु का लंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन, और इसका रूप चलता है अभवत, अभवताम, अभवन, इस प्रकार से इसका रूप चलता है। अब यहाँ पर आपने देखा कि पियासी और शिक्षक पीलाराम जी के बीच में बातचीत हुई। अब हम आगे देखते हैं कि उमेश नाम का बालक और शिक्षक पीलाराम जी के बीच में क्या बातचीत होती है। उमेशः तस्य विषये अन्यः कोऽपि विशेषः। पीलारामः तस्य विचारः उत्तमः आसीत्। यत् मानव सेवा एव ईश्वर सेवा अस्ति। तस्य प्रभावेण जनाः संघटिताः भवन्ति स्म। सः देशे विदेशे च भारतीय संस्कृतिम् उपदिशति स्म। आइए इसका अर्थ देखते हैं। उमेश कहता है, तस्य विषये, उनके विषय में, स्वामी विवेकानंद जी के विषय में, अन्य अन्य, कोपि, कोई विशेष विशेष बातें हो तो वो बताने की कृपा करें। अपने शिक्षक से उमेश पूछ रहा है कि विवेकानंद जी के विषय में कोई और विशेष बात है तो वो भी हमें बताने का कष्ट करें, हमें बतावें। तब पीलाराम जी उसका उत्तर देते हैं, तस्य विचारः उत्तमः आसीत्। इसमें थोड़ा सा यहां देखते हैं और समझिएगा कि विषये, यहां विषय शब्द का सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है। विषये मतलब विषय में। उसके बाद एक शब्द आपको दिख रहा होगा, कोपी। यहां देखिए एक ऐसा अंग्रेजी का एस जैसा दिख रहा है।
अब ये हम लोग प्रायः जब संस्कृत पढ़ते हैं तो हमारे मन में एक शंका होती है कि ये क्या है। तो अब मैं आपको बताऊं कि ये जो है, जो एस की तरह दिखने वाला जो वर्ण है, इसको अवग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं? अवग्रह कहते हैं। और ये संधि के कारण इस प्रकार का रूप लिया है और वो मूल रूप में अ है। तो इसको जब हम पढ़ते हैं तो इसका उच्चारण दब जाता है, इसका उच्चारण कोपी ऐसा करते हैं, उसको अ ऐसा उच्चारण नहीं करते हैं, को अपि ऐसा उच्चारण नहीं करते हैं, इसको उच्चारण करेंगे कोपी। ठीक है। अब पीलाराम जी उमेश के प्रश्नों का उत्तर दे रहे हैं। उमेश ने जो बात पूछा उसका आगे उत्तर दे रहे हैं। तस्य विचारः, उनके विचार, किनके विचार? स्वामी विवेकानंद जी के विचार उत्तमः आसीत्, उत्तम थे। वो जो विचार करते थे वो बहुत अच्छे विचार करते थे। जैसे यत, जैसे मानव सेवा एव ईश्वर सेवा अस्ति, मानव की सेवा ही ईश्वर की सेवा है, है ना। स्वामी विवेकानंद जी का कितना सुंदर विचार था कि मानवों की सेवा ही ईश्वर की सेवा है। तस्य प्रभावेण, इनके ऐसे सुंदर विचारों के प्रभाव के कारण से जनाः लोग संगठिताः भवन्ति स्म, संगठित होते थे। संगठिताः संगठित, भवन्ति होते, स्म थे, तो भवन्ति स्म होते थे। अर्थात स्वामी विवेकानंद जी का जो विचार था, ऐसे और भी बहुत सारे सुंदर सुंदर विचार थे जो मानव सेवा और मानव मात्र के कल्याण के लिए कही गई बातें थी। तो उन बातों से लोग प्रभावित होते थे और उनके साथ जुड़ते जाते थे। उनके विचारों को आगे बढ़ाने के लिए एक संगठन तैयार हो रहा था, लोग एकत्रित हो रहे थे।
सह देशे विदेशे च। सह, वह वह कौन? स्वामी विवेकानंद जी। देशे विदेशे, यहाँ देश में और विदेश में, भारत देश के अंदर भी और भारत देश के बाहर भी, दोनों जगहों में भारतीय संस्कृति, भारत की जो सुंदर संस्कृति है, जो संस्कृति भारतीय शास्त्रों, वेद, दर्शन आदि पे निहित है, उस संस्कृति का उपदिशति स्म, उपदेश देते थे। कहाँ? भारत में भी और भारत के बाहर विदेशों में भी उपदेश देते थे। पियासी। अब अब तक हम लोग देखे कि उमेश और पीलाराम जी के बीच में बात हो रही थी। पियासी नाम की एक बालिका फिर अपने शिक्षक पीलाराम जी से चर्चा कर रही है, बात कर रही है। पियासी कहती है, महोदय, रायपुर नगरस्य विमानपत्तनम कथम विवेकानंद नामना प्रख्यातम। कथम विवेकानंद नामना प्रख्यातम। पीलाराम जी इसका उत्तर दे रहे हैं, किशोरावस्थायां विवेकानंदः रायपुर नगरे कालं व्यतीतवान्। श्रूयते यत् सः शकटेन नागपुरतः रायपुरम् आगच्छत्। अत्र संगीत शिक्षाम् अगृह्णात्। तस्य स्मरणार्थमेव विमानपत्तनस्य नाम विवेकानंद इति दत्तम। चलिए, जो पियासी और पीलाराम जी के बीच में जो बातचीत हुई उसका अर्थ अब हम समझते हैं। पियासी कहती है, महोदय, कि हे श्रीमन, हे शिक्षक महोदय, रायपुर नगरस्य, रायपुर नगर का, है ना, यहां देखिए रायपुर नगरस्य, यहां पर षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है। रायपुर नगरस्य, रायपुर नगर का, विमानपत्तनम, एक नया शब्द दिख रहा है आपको, विमानपत्तनम। विमानपत्तनम का अर्थ होता है हवाई अड्डा, जिसको हम आंग्ल भाषा में, अंग्रेजी भाषा में एयरपोर्ट कहते हैं। तो रायपुर नगर से विमानपत्तनम कथम विवेकानंद नामना प्रख्यातम। रायपुर शहर का जो हवाई अड्डा है उसका नाम, उस हवाई अड्डे का नाम विवेकानंद नामना प्रख्यातम। कथम प्रख्यातम, कैसे प्रसिद्ध हुआ? जो रायपुर शहर का जो हवाई अड्डा है वो हवाई अड्डा स्वामी विवेकानंद के नाम से क्यों प्रसिद्ध है? ऐसा प्रश्न पियासी पूछती है। पीलाराम जी उत्तर देते हैं, कहते हैं किशोरावस्थायाम। यह दो शब्द है, किशोर धन अवस्थायाम, यह दीर्घ स्वर संधि है। किशोरावस्थायाम, किशोर अवस्था में विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी रायपुर नगरे, रायपुर नगर में, रायपुर नगरे, रायपुर नगर में, यहां सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, नगरे, रायपुर नगरे, रायपुर नगर में कालम व्यतीतवान, कालम समय, व्यतीतवान बिताए थे, व्यतीतवान मतलब व्यतीत किए थे, बिताए थे। क्या बिताए थे? कालम समय बिताए थे। स्वामी विवेकानंद जी अपने किशोर अवस्था में रायपुर शहर में कुछ काल, कुछ समय बिताए थे। यहां एक शब्द आया व्यतीतवान, यहां पर तवतु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, व्यतीत धन तवतु व्यतीतवान। श्रूयते यत, पीलाराम जी बता रहे हैं श्रूयते यत कि सुना जाता है, सुना जाता है कि, सुना जाता है कि सह, वह, वह कौन? स्वामी विवेकानंद जी। शकटेन, शकटेन मतलब बैलगाड़ी से, बैलगाड़ी से आप परिचित है ना? हाँ, बैलगाड़ी से नागपुरतः, नागपुर नाम का एक शहर है, वहाँ से नागपुरतः मतलब नागपुर से रायपुरम, रायपुर आगच्छत आए थे। स्वामी विवेकानंद जी नागपुर से रायपुर आए थे। किसमें आए थे? सकटेन। सकटेन मतलब बैलगाड़ी से आए थे, बैलगाड़ी में बैठकर आए थे। अत्र संगीत शिक्षाम अगृह्णात्। अत्र, अत्र अव्यय पद है और इसका अर्थ होता है यहां। यहां कहां? रायपुर नगर में। संगीत शिक्षाम, संगीत की शिक्षा, संगीत की शिक्षा अगृह्णात् ग्रहण किए थे। रायपुर शहर में आकर स्वामी विवेकानंद जी ने संगीत की शिक्षा ग्रहण की थी। तस्य स्मरणार्थमेव, उसके स्मरण के लिए ही, माने स्वामी विवेकानंद जी यहाँ आकर के अपना समय बिताए थे, यहाँ संगीत की शिक्षा ग्रहण किए थे, इसी बात को स्मरणार्थम, स्मरण के लिए ही, एवं माने ही, स्मरण के लिए ही विमान पत्तनस्य नाम विवेकानंद इति दत्तम। विमान पत्तनस्य, विमान पत्तन का, हवाई अड्डे का नाम विवेकानंद दिया गया। दत्तम माने दिया गया। अब आगे देखते हैं, उमेश और पीलाराम जी के बीच में फिर बात हो रही है। उमेश कहता है, श्रीमन पाककलायां च विवेकानंदस्य रुचिः आसीत्। पाककलायां च विवेकानंदस्य रुचिः आसीत्, इदमपि तथ्यम। पीलारामः आम। अब इसका अर्थ देखते हैं। उमेश नाम का बालक कक्षा में अपने शिक्षक पीलाराम जी से पूछ रहा है, श्रीमन, हे श्रीमान, हे महोदय, पाककलायां च विवेकानंदस्य रुचिः आसीत्। पाककला में भी, पाककला में भी विवेकानंदस्य, स्वामी विवेकानंद जी की रुचि रुचि आसीत। स्वामी विवेकानंद जी को भोजन पकाने की कला में भी रुचि थी।
इदम अपि तथ्यम, ये जो बात है ये भी तथ्य है, ये बात भी ऐसा सुना जाता है या कहा जाता है, ये भी सही है। पीलाराम जी कहते हैं आम, हाँ ये बात सही है। यहां व्याकरण देखते हैं। पाक कलायाम, पाक कला में, विवेकानंदस्य, यहां षष्ठी विभक्ति एक वचन है, विवेकानंद का, आसीत, अस धातु का भूतकाल का रूप है आसीत। तो बच्चों, अब हम इस संभाषण पाठ के दूसरे भाग की ओर चलते हैं, जहां दो बालिका कौन-कौन, फ्लोरा और विद्यावती आपस में बातचीत कर रही हैं। इन दोनों के बीच में सामान्य चर्चाएं हो रही हैं। तो चलिए देखते हैं ये आपस में क्या बात कर रहे हैं।
विद्यावती, विद्यावती, अत्र आगच्छतु।
आम्।
भवती किं करोति?
इदानीम् अहं स्नानं करोमि।
भवती शीघ्रं स्नात्वा आगच्छतु।
किमर्थं शीघ्रं?
गृहे शाकं नास्ति। भवती आपणं गत्वा शाकम् आनयतु।
फ्लोरे, अहं वस्त्रं धृत्वा गच्छामि।
शीघ्रं द्विचक्रिकया गच्छतु।
द्विचक्रिका सम्यक् नास्ति।
किं घटितम्?
इयं भग्ना जाता। अहं धावित्वा गच्छामि।
धावित्वा मा गच्छतु। आपणे यातायातं सघनं भवति। त्वया सतर्कतामपेक्षिता। शृणोतु, स्फुरणस्य मूल्यम् अपि ज्ञातव्यम्।
अस्तु, यावत् अहम् आगच्छामि तावत् भवती कक्षं प्रक्षालयतु।
आम्, अहं कक्षं सज्जां करोमि।
फ्लोरा, विद्यावती विद्यावती, फ्लोरा जो है वो विद्यावती को आवाज दे रही है, बुला रही है कि हे विद्यावती, हे विद्यावती, ऐसा। विद्यावती उसका उत्तर दे रही है आम, हाँ। फिर फ्लोरा कहती है अत्रागच्छतु भवती किम करोति।
अत्र आगच्छतु, अत्र माने यहाँ, आगच्छतु आओ, अत्र आगच्छतु, यहाँ संधि होकर अत्रागच्छतु, यहाँ आओ। भवती किम करोति? भवती माने आप, किम किम माने क्या, करोति कर रही हैं, आप क्या कर रही हैं, ऐसा फ्लोरा विद्यावती विद्यावती से पूछती है। विद्यावती कहती है, इदानीम अहम स्नानम करोमि। इदानीम इस समय, अहम मैं, स्नानम करोमि नहा रही हूं, इस समय मैं नहा रही हूं। इदानीम ये अव्यय है और इसका अर्थ होता है इस समय। करोमि क्री धातु का लट लकार वर्तमान काल का प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। करोमि कर रही हूं। फ्लोरा कहती है, भवती शीघ्रम स्नात्वा आगच्छतु। भवती आप, शीघ्रम, शीघ्रम मतलब जल्दी, शीघ्रम मतलब जल्दी, और ये शीघ्रम भी अव्यय पद है। स्नात्वा, स्नात्वा स्नान करके, स्नात्वा माने स्नान करके, आगच्छतु आओ, शीघ्रम स्नात्वा आगच्छतु जल्दी नहाकर आओ। यहां स्नात्वा शब्द को देखिए, स्ना धातु में त्वा प्रत्यय, स्नात्वा स्नान करके, आगच्छतु आ उपसर्ग पूर्वक गम धातु है और लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। आगच्छतु आओ, लोट लकार आज्ञार्थ होता है। विद्यावती किमर्थम शीघ्रम, जल्दी क्यों, शीघ्रम माने जल्दी, किमर्थम किस लिए जल्दी। फ्लोरा कहती है ना कि शीघ्रम स्नात्वा आगच्छतु, जल्दी नहा कर आओ। तो विद्यावती पूछ रही है किमर्थम शीघ्रम, क्यों जल्दी। फ्लोरा कहती है गृहे शाकम नास्ति। गृहे, गृहे घर में, शाकम सब्जी, नास्ति नहीं है, घर में सब्जी नहीं है।
भवती आपणम गत्वा शाकम आनयतु। भवती माने आप, है ना? फ्लोरा कह रही है कि घर में सब्ज़ी नहीं है, आप आपणम गत्वा, आपणम। आपणम का अर्थ होता है दुकान, बाज़ार, है ना? आपणम का अर्थ होता है दुकान। जाकर, गत्वा माने जाकर, शाकम सब्ज़ी, आनयत, आनयतु, ले आओ, अर्थात आप दुकान जाकर सब्ज़ी ले आओ। विद्यावती कहती है, फ्लोरे, कि हे फ्लोरा, अहम, मैं वस्त्रम धृत्वा वस्त्रम धृत्वा, कपड़े पहनकर गच्छामि, जाती हूँ। वो कह रही है कि मैं जल्दी से कपड़े पहन लेती हूँ, फिर जाती हूँ। फ्लोरा कहती है, शीघ्रम द्विचक्रिकया गच्छतु। शीघ्रम माने जल्दी, द्विचक्रिकया द्विचक्रिकया साइकिल से, द्विचक्रिकया साइकिल से गच्छतु, जाओ, साइकिल से चले जाओ, ऐसा फ्लोरा कहती है। विद्यावती कह रही है, द्विचक्रिका सम्यक नास्ति। द्विचक्रिका माने साइकिल, सम्यक ठीक, नास्ति नहीं है। कह रही है कि जो साइकिल है वो ठीक नहीं है। तो फ्लोरा पूछती है, किम घटितम? किम माने क्या, घटितम हो गया, क्या हो गया? विद्यावती कह रही है, इयम भग्ना जाता, कि ये जो साइकिल है वो टूट गई है, भग्ना जाता टूट गई है। अहम धावित्वा गच्छामि। अहम माने मैं, धावित्वा दौड़कर, धावित्वा माने दौड़कर, गच्छामि जाती हूं।
है ना, विद्यावती कह रही है, साइकिल टूट गई है तो मैं दौड़कर ही चले जाती हूँ। फ्लोरा फ्लोरा कह रही है, धावित्वा मागच्छतु, धावित्वा दौड़कर, धावित्वा दौड़कर, मा मत, गच्छतु जाओ, दौड़कर मत जाओ। यहाँ धावित्वा शब्द आया है, इसका व्याकरण देखिए। धा धातु में, धाव धातु में त्वा प्रत्यय, धावित्वा दौड़कर। आपणे यातायातम सघनम भवति। आपणे बाजार में यातायातम, यातायातम, यात धन आयातम, यातायातम आवागमन, यातायातम मतलब आवागमन, सघनम सघन, भवति होता है। अर्थात बाजार में आवागमन बहुत होता है, भीड़ भाड़ बहुत रहता है। त्वया सतर्कतापेक्षिता, बाजार में दुकान के आसपास भीड़ भाड़ बहुत होती है, इसलिए तुम्हें, त्वया तुम्हें, सतर्कतापेक्षिता, यह दो शब्द है, सतर्कता धन अपेक्षिता, इसमें दीर्घ स्वर संधि है। सतर्कता अपेक्षिता, सतर्कता मतलब जागरूक रहना अपेक्षित है, जरूरी है। दौड़कर मत जाओ, क्योंकि बाजार में भीड़ भाड़ होने के कारण से सतर्कता अपेक्षित होती है, इसलिए दौड़कर मत जाओ। फिर फ्लोरा कहती है शृणोतु। ऐसा होता है ना, जब हम किसी को कुछ बोलते हैं अब वो हमारी बात सुनते ही उस काम को करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं और उसी समय हमें कुछ और बातें याद आती है तो हम पीछे से आवाज लगाते हैं, सुनो। बस वैसे ही यहाँ पे फ्लोरा भी कह रही है, शृणोतु, सुनो, सुनो विद्यावती, सूरणस्य मूल्यम अपि ज्ञातव्यम। सूरणस्य, सूरण कहते हैं जिमीकंद को।
सूरणस्य, यहाँ सूरण शब्द में षष्ठी विभक्ति एक वचन, तो इस शब्द का अर्थ होगा जिमीकंद का मूल्यम, मूल्य, कीमत, अपि भी ज्ञातव्यम, जानना चाहिए कि हे विद्यावती सुनो, बाजार से जिमीकंद का कीमत भी जानना चाहिए। अर्थात तुम बाजार से जिमीकंद का कीमत भी पता करके आना। यह ज्ञातव्यम, ज्ञा धातु में तव्यत प्रत्यय है, ज्ञातव्यम जानना चाहिए। विद्यावती कहती है अस्तु, ठीक है। अस्तु माने ठीक है। यावत अहम आगच्छामि, यावत मतलब जब तक, ये अव्यय पद है, यावत जब तक, अहम मैं, आगच्छामि आती हूं, कहां से आती हूं? बाजार से लौटकर आती हूं। जब तक मैं बाजार से लौटकर आती हूं, तावत तब तक, ये भी अव्यय पद है, तावत तब तक, यावत जब तक, तावत तब तक, जब तक मैं बाजार से लौटकर आती हूं तब तक, भवती आप, कक्षम प्रक्षालयतु, कक्षम कक्ष कमरे को, कक्षम कमरे को, प्रक्षालयतु साफ कर दो, प्रक्षालयतु प्र उपसर्ग पूर्वक क्षाल आत्मनेपद का रूप है। प्रक्षालयतु प्र उपसर्ग पूर्वक क्षाल धातु का लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। प्रक्षालयतु धो दो, साफ कर दो, ये अर्थ है। जब तक मैं बाजार से लौट कर आती हूं तब तक तुम कमरे की, की साफ सफाई कर दो। फ्लोरा कहती है आम, हाँ ठीक है, अहम मैं कक्षा सज्जाम करोमि। फ्लोरा कहती है आम अहम कक्ष सज्जाम करोमि। अहम मैं कक्ष सज्जाम कमरे की सज्जा, कमरे को सजाना, करोमि, करती हूँ। तो फ्लोरा कह रही है, ठीक है, मैं तुम्हारे बाज़ार से लौटते तक कमरे की साफ़ सफ़ाई, कमरे की सज्जा करती हूँ। तो बच्चों, आपने अभी अपने सलीला नामक संस्कृत पुस्तक का प्रथम पाठ पढ़ा, जिसमें दो भाग हैं। पहले भाग में शिक्षक और उनके कक्षा के बच्चों के बीच में बातचीत हो रही है, जिसमें वे स्वामी विवेकानंद जी के विषय में आपस में चर्चा करते हुए स्वामी विवेकानंद जी के विषय में जाने और दूसरे भाग में फ्लोरा और विद्यावती नाम की दो बालिकाएँ आपस में वार्तालाप कर रही हैं, बातचीत कर रही हैं, उसको भी आपने देखा, समझा। वार्तालाप के माध्यम से हमने प्रथम पाठ का, प्रथम पाठ का अध्ययन किया। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये पाठ बहुत अच्छा लगा होगा और आप भी संस्कृत में वार्तालाप करने के लिए इच्छुक होंगे।